हेलो, इस वीडियो में हम होम टैब के editing group के clear command के बारे में जानेंगे। तो clear command क्या करती है? Clear command के द्वारा हम सब कुछ जो सेल में लिखा हुआ है, जैसे ये सेल में लिखा हुआ है, उसको क्लियर कर सकते हैं। जैसे Clear All, अगर सारा क्लियर करना है इसको भी क्लियर कर सकते हैं। क्लियर Format, Format क्लियर करना है इसको भी कर सकते हैं। Clear Contents, इसको भी क्लियर कर सकते हैं। Clear Comments, अगर कमेंट लगाए हुए हैं उसको भी क्लियर कर सकते हैं। और क्लियर Hyperlink, ये भी क्लियर कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम इनके बारे में सीखेंगे कि इसको क्लियर कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले ये जितना भी डेटा दिया गया है इसको क्लियर करेंगे, यहाँ से इसको क्लियर करेंगे। तो ये कैसे क्लियर करना है, हमने यहाँ पे editing group के यहाँ पे clear command पे जाएंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद ये ऑप्शंस हमारे पास आ जाएंगे। तो इन ऑप्शंस में अगर सारा ये क्लियर करना है, जितना भी हमने यहाँ पे लिखा हुआ है सभी ये क्लियर करना है, तो हम यहाँ पे Clear All पे क्लिक करेंगे। लेकिन ऐसा करने से पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको सेलेक्ट करेंगे। ये देखो सारा ये सेलेक्ट किया, कौन कौन सा क्लियर करना है ये सारा ये सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद फिर यहाँ पे clear command पे जाएंगे और यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन Clear All पे क्लिक करेंगे। ये देखो Clear All पे क्लिक किया तो जितना भी यहाँ पे लिखा था वो सारा यहाँ से क्लियर हो गया। इसके बाद इसको वापस लाते हैं, अंडू करके कंट्रोल जेड प्रेस किया। प्रेस करने के बाद ये वापस फिर यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद क्या है, हम दूसरे ऑप्शन को करेंगे। इसको करने के लिए फिर से इसको सेलेक्ट करेंगे। ये सारा डेटा हमने सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे clear command पे जाएंगे। इसके बाद सेकंड है clear Format. Clear Format का मतलब ये होता है कि जो हमने फॉर्मेटिंग की हुई है, जैसे ये देखो यहाँ पे हमने कलर दिए हुए हैं अलग अलग, ये फॉर्मेटिंग की हुई है और इसका फॉन्ट साइज़ हमने बढ़ाया हुआ है और इसको साथ में बोल्ड किया हुआ है। तो ये फॉर्मेटिंग कैसे क्लियर करेंगे हम, इसको क्लियर करने के लिए हमने क्या करना है, यहाँ पे जाएंगे क्लियर फॉर्मेटिंग। जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जितनी भी ये फॉर्मेटिंग है ये क्लियर हो जाएगी। ये देखो क्लियर फॉर्मेटिंग यहाँ पे क्लिक किया तो जो भी यहाँ पे हमने फॉर्मेटिंग की थी ये सारी फॉर्मेटिंग यहाँ से हट जाएगी और ये जो डेटा था ये यहाँ पे आ जाएगा सिंपल। इसके बाद फिर यहाँ पे अंडू करते हैं, ये अंडू किया। अंडू करने के बाद ये सारा डेटा यहाँ पे आ जाएगा। हम क्या करना चाहते हैं, जैसे यहाँ से ये जितने भी Contents हैं इसको क्लियर करना चाहते हैं, जो हमने यहाँ पे लिखा हुआ है उसको क्लियर करना है, बाकी जो यहाँ पे फॉर्मेटिंग की हुई है उसको क्लियर नहीं करना है। तो ये कैसे करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे।
सेलेक्ट करने के बाद clear command पे जाएंगे। Clear command पे जाने के बाद clear Contents, अगर हमने क्या करना है, Contents को ये क्लियर करना है, जो फॉर्मेटिंग हमने यहाँ पे बना के रखी हुई है उसको क्लियर नहीं करना है, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे Clear Contents. यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे जो हमने फॉर्मेटिंग की थी वो फॉर्मेटिंग यहाँ पे नहीं क्लियर हुई, बाकी जितना भी Contents था जो हमने यहाँ पे लिखा था वो यहाँ से क्लियर हो जाएगा। इसके बाद इसको अंडू किया, कंट्रोल जेड प्रेस करके ये वापस आ जाएगा। इसके बाद अगला ऑप्शन है Clear Comments. तो Clear Comments क्या होते हैं, कभी-कभी क्या होता है, जैसे हमने बीच में यहाँ पे कमेंट लगाए हुए हैं, जैसे सपोज करो यहाँ पे हम एक कमेंट लगाते हैं, जैसे यहाँ पे क्लिक किया, राइट क्लिक किया 88 पे और यहाँ पे कमेंट लगाते हैं, यहाँ पे इंसर्ट कमेंट यहाँ पे क्लिक किया, ये लिखा, यहाँ पे कमेंट दे दिया। यहाँ पे कमेंट देने के बाद इसको यहाँ पे ये जो बॉबी यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे एक कमेंट और लगाते हैं, राइट क्लिक किया, इंसर्ट कमेंट यहाँ पे, और यहाँ पे लिखा हमने बॉबी, बॉबी लिखा, ये कमेंट लगा दिया। एक कमेंट और लगाएंगे, जैसे इस पे कमेंट लगाएंगे, जैसे अमन, ये अमन है, यहाँ पे कमेंट लगाएंगे, राइट क्लिक किया, इंसर्ट कमेंट और यहाँ पे लिखा अमन, ये लिखा, ये कमेंट लगा दिया। तो ये बीच बीच में क्या है, ये कमेंट लगा दिया हमने। एक कमेंट 88 पे लगाया, एक कमेंट 85 यहाँ पे केमिस्ट्री पे लगाया, एक कमेंट यहाँ पे मैथ में लगाया। तो इसको क्लियर कैसे करना है, इसको क्लियर करने के लिए हम ये सारा डेटा इसको सिलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद जहाँ जहाँ पे ये कमेंट लगे हुए हैं, ये देखो रेड में आया हुआ है, यहाँ पे जहाँ पे रेड में आया हुआ है इसका मतलब ये है कि यहाँ पे कमेंट लगा हुआ है। तो इसको कैसे क्लियर करेंगे, यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, सेलेक्ट करने के बाद Clear command पे जाएंगे, इसके मोर बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लियर क्लिक करने के बाद ये देखो जो भी यहाँ पे कमेंट लगाए थे ये यहाँ से क्लियर हो जाएंगे। तो इस तरह से हम यहाँ से कमेंट को भी क्लियर कर सकते हैं। इसके बाद अगर क्लियर Hyperlink करना है, जैसे इसके Clear command में अगला जो ऑप्शन है वो है क्लियर Hyperlink. तो Hyperlink क्या है, पहले यहाँ पे हम Hyperlink लगाएंगे। सपोज करो यहाँ पे टोटल है, टोटल जो है यहाँ पे हमने शीट सेकंड में किया हुआ है, ये देखो यहाँ पे शीट सेकंड पे टोटल किया हुआ है। तो इसको Hyperlink करेंगे हम। तो कैसे ये इसको Hyperlink करेंगे, यहाँ पे टोटल पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इंसर्ट टैब पे जाएंगे। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद यहाँ पे Hyperlink पे क्लिक करेंगे। ये देखो लिंक यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद प्लेस इन दिस डॉक्यूमेंट, तो इसको शीट 2 यहाँ पे क्लिक किया, शीट 2, और शीट 2 पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे Hyperlink लग गया। जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये शीट 2 यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ये देखो ये शीट 2, ये शीट 2 यहाँ पे ओपन हो गई, ये टोटल यहाँ पे आ गया।
तो अब ये Hyperlink हमने यहाँ पे लगा दिया है। अब इसको यहाँ से हटाना है तो ये कैसे हटाएंगे? तो इसको हटाने के लिए हम यहाँ पे होम टैब पे जाएंगे। होम टैब पे जाने के बाद clear command पे जाएंगे और इसके बाद क्लियर Hyperlink यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद ये Hyperlink ये शीट टू यहाँ पे नहीं आएगी। ये देखो क्लिक किया नहीं आएगी, क्योंकि यहाँ से हमने क्या किया हुआ है, Hyperlink हटा दिया है। ये जो आ रहा है यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे, ये देखो Hyperlink का यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे दो ऑप्शन आएंगे। एक तो है क्लियर Hyperlink ओनली, अगर Hyperlink क्लियर करना है तो वो क्लियर करने के लिए है। इसके बाद जैसे यहाँ पे Hyperlink लगा हुआ है clear hyperlink एंड फॉर्मेट्स, अगर ये Format जो बना हुआ है ये भी हमने क्लियर करना है तो हम ये सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे सेकंड को क्लिक किया, ये देखो, ये देखो यहाँ से जो Hyperlink का Format था वो भी यहाँ से हट जाएगा। तो इस तरह से अगर हमने Hyperlink लगाया हुआ है तो उस Hyperlink को यहाँ से हटा सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने editing group के clear command के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।